इस वीडियो के अंदर मैं महिंद्रा की उन साहथ कारों के बार में इटील में बात करूंगा जो उनको 2022 में इंडियनमक्त में लॉफ क्या जगा जो महिंद्रा की सबसबेली का रहा थी जिसको बहुत जल दि इंडिया में लॉफ किया जगा है वहे यह XOTV3 бл बलो हलाकि यह XV3W का electric model रहने वाला है और इसको महिंद्र कंपनी ने Auto Xp में already showcase किया हुआ है चेंजर्स के अगर मैं बात करो तो इसके एक्स्टेजर में कुछ चेंजर्स किया जाएंगे और इसके internet कुछ features को upgrade किया जाएगा कुछ नए internet features भी हमें देखने को मिल जाएंगे इस कार के अंदर रेंज के अगर मैं बात करो तो XV3W का electric model एक single charge में लगबगा 300 km तक की range दे सकती है हलाकि इसका मुकाबला union market में नेक्सोन EV के साथ रहेगा और नेक्सोन EV एक single charge में लगबगा 312 km तक की range दे देती है तो यहाँ पर range आपके सामने है वही इसके launching के बात करो तो महिंदर कमपनी इसकार को 2022 के मिल के असपास launch कर सकती है और इसकी कीमत 10 लाग रुपे के ऊपर ही रह सकती है महिंदर की जो second number की कार आती है जिसको 2022 में इंडिया में launch किया जगा वो है XV9W कूपे हाला कि महिंदर कमपनी इसकार को एरो नान से भी इंडियन माकेट में उतार सकती है या फिर इसका नाम XV9W भी रह सकता है और महिंदर कमपनी ने इसकार को भी auto expo में showcase किया था आप स्क्रीन के ओपर कुछ images या फिर वीडियो देख सकते है इसका exterior look काफिया तक कमाल का है, friends भी यह दिखने में काफिया तक जबदस लगती है और इसका rear का feature और इसका sloping roof line दिखने में काफिया तक कमाल का है इसके interim में काफी premium features हमें दिखने को मिल जाएंगे और इसका engine में काफी powerful रहने वाला है इसको अगले साल इंडियन मकेट में लॉंच किया जा सकता है और इसकी कीमत 20-25 लाग रुपए के ऊपर ही रह सकती है आपको क्या लगता है महिंद्रा के इस कूपे स्टाल यसे विकार की कीमत कितनी होनी चाहिए मुझे comment instruction में जरूर बता देना वही जो 3rd number की कार आती है जिसको महिंद्रा कमपनी अगले साल इंडियन मकेट में लॉंच करेगी वह है थार का 5-door variant हाला कि थार के ऊपर एक साल का वेटिंग पेरेड चल रहा है लेकित इसके अलावा इसको बहुत जबदस रिस्पॉंस मिल रहा है और जो 2021 का मॉडल है थार का यह तो काफी अदक कमाल का है इसका एक्स्टर लुक भी काफी अदक जबदस थे और इसके इंटरे में भी काफी कमाल के फीचर्स दिये हुए है हलाकि यह जो 2021 का मॉडल है यह 3 डोर मॉडल आपको देखने को मिल जाएगा लेकिन थार का 5 डोर वीरियेंट बहुत जल्दी इंडिन मॉडल में लॉंच किया जाएगा इसके इंटरे के कुछ फीचर्स को अपग्रेड किया जाएगा और इसको अगले एक दो महिने के अंदर इंडिन मॉडल में लॉंच किया जा सकता है और यह एक सिंगल चार्ज में लगबग 800 किलोमेटर तक की रेंज दे सकती है और इसकी कीमत 8 लाग रूपे से इंडिया मे हो सकती है वही जो 5 नंबर की कार आती है जो कि मोस्ट अवेटेड कार है जिसका लोग बेस अबरे से इंतजार कर रहे है वह है नेक्स्ट जेनरेशन स्कॉर्पियो न्यू स्कॉर्पियो की पिछले 2-3 सालों से टस्टिंग ही चल रही है हाला कि रीसरनली महिन्दर कंपनी न आपको बहुत सरे नए इलेमेंट्स देखने को मिल जाएंगे और इसका इंटेर काफिया तक नया रहने वाला है इसके अलावा सबसे इंपोर्टेंट चीज अब नए स्कॉर्पियो थोड़ी से बड़ी रहेगी आज कंपेर्ट टू ओल्ड जेनरेशन स्कॉर्पियो तो य इंडिया में लौच होने के बाद कंपेर्ट करेगी क्रेटा सेल्ट ताइगों कुशक इन कारों के साथ हलागि एक्सवे सब्सवेंट डबलो की जो डावेशन से वह थोड़ी से बड़े है वह हेक्टर हैरियर के सेग्मेंट में आ जाती है लेकिन क्रेटा सेल्टास के सेग इंडिया में वह है एक्सवे 4 डबलो हाला कि इसकी जो पोजेशन रहेगी वह एक्सवे 3 डबलो के ऊपर रहेगी और स्कॉर्प्यों के नीचे रहेगी और महिंदर कंपनी इसकार को लगबग अगले एक दो सालों के अंदर इंडियन मकेट में लांच कर सकती है तो महिंदर कंपनी इन साथकारों को इंडियन मकेट में बहुत जड़ी लांच करने वाली है इन में से आप किस कार का इंतजार कर रहे हैं मुझे कॉमेंट सेक्षेन में जरूर बता दिना चैनल पर नए हो तो चाहां को सब्सक्रेब करके बल नटिफिकेशन को अन्स जरूर कर लेना मि हुष टेर्वल्म अटियुक्त एंडिवल्म इसेट बाल था मुझे हैं जरूर एंडियुक्ष और सुढलो नटियुक्षण को अन्स पलविड़ पार टाष्वार इंट और चैनल आटक्श को अन्स चाहां को ऑन दो करनें लूच. सुमें ऩारे हैं जाक्ष और शविंट है